अक्सर ये कहा जाता है कि विवाद चाहे अच्छे हों या बुरे हों, लेकिन फ़ायदा तो होता ही है। और AKSHRA और पवन सिंह के विवाद में सबसे ज़्यादा फ़ायदा पवन सिंह को हुआ है। कहाँ तो AKSHRA ने ये सोचा था कि पवन सिंह पर इतनी तोहमतें लगाएंगी तो उनका कुछ न कुछ बुरा होगा, लेकिन ये क्या भाई, दर्शकों ने इतना प्यार पवन सिंह को दिया है कि अब शायद उन्हें कुछ बोलने की ज़रूरत नहीं है। एक नहीं, दो नहीं, तीन तीन जगह पवन सिंह को इतना बम्पर फायदा हुआ है कि आप सोच भी नहीं सकते। तो चलिए पहला स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट ये करते हैं कि पवन सिंह की फिल्म यूपी में रिलीज हुई, आनंद मंदिर में लगी और आपको बता दें कि एक दिन में इतना बड़ा रिकॉर्ड बनाने वाली जय हिंद पहली मूवी हो गई है। जी हाँ, जय हिंद के सारे शोज हाउसफुल जा रहे हैं। पहले दिन में जय हिंद ने 1,09,000 रुपए का बिजनेस किया था। इससे पहले ये रिकॉर्ड NIRHUA की फिल्म बॉर्डर के नाम पे था, जिसने एक दिन में 1,08,000 रुपए का व्यापार किया था। और दूसरे दिन के कलेक्शन की बात करें तो ये कलेक्शन पहुंच चुका है 1,84,000 रुपए का। यानी कि आप कह सकते हैं दूसरे दिन भी इस फिल्म ने ग्रोथ ही हासिल की है। आगे तो वीकेंड है, यानी कि फ्राइडे को इस फिल्म ने 1,09,000 रुपए कमाए थे। आज सैटरडे है, आज का कलेक्शन 1,84,000 रुपये है और कल संडे है, यानी कि आप ये कह सकते हैं संडे का भरपूर फायदा इस फिल्म को मिलेगा। अब बात करते हैं दूसरे सबसे बड़े फ़ायदे की। भाई आपको तो पता ही है कि मैंने उनको सजन चुन लिया यूट्यूब पर अपलोड कर दी गई है। जी हाँ, यूट्यूब पे अपलोड होते ही इस फिल्म ने एक दिन में, यानी कि एक दिन पूरा होते होते 6.6 मिलियन व्यूज़ हासिल किए, यानी कि एक दिन में उसे 66 लाख लोगों ने देख लिया है। और यह आंकड़ा दिन ब दिन बढ़ता ही जाएगा और इसे 60,000 लाइक्स भी मिल चुके हैं। यानी आप कह सकते हैं कि मैंने उनको सजन चुन लिया दर्शकों को बहुत पसंद आई है और इस विवाद में सबसे ज़्यादा फ़ायदा पवन सिंह को हुआ है। और अब आप ये जानना चाहेंगे कि पवन सिंह को तीसरा कौन सा बड़ा फ़ायदा हुआ है, तो आपको बता दें कि तीसरा बड़ा फ़ायदा ये हुआ है कि पवन के साथ KHESARI और NIRHUA अब दोनों डटे हुए हैं। पहले तो आपने कुछ तस्वीरें देखी होगी जहां पे पवन और आम्रपाली और NIRHUA तीनों एक साथ हैं, एक ऑफिस में हैं। और ये दूसरी तस्वीर देखिए जहां पवन सिंह KHESARI लाल यादव के मैनेजर सोनू पांडे के बर्थडे के दिन दोनों उनका बर्थडे सेलिब्रेट कर रहे हैं, यानी कि सोनू पांडे का बर्थडे KHESARI और पवन दोनों सेलिब्रेट कर रहे हैं। यहाँ आपको बता दें कि इतने बड़े विवाद के चलते KHESARI और दिनेश लाल यादव NIRHUA का पवन के पक्ष में जाना बहुत बड़ी बात दर्शाता है। साथ ही आपको एक और अंदर की सूचना दे देते हैं, ये कि पवन और दिनेश लाल यादव NIRHUA एक अनटाइटल्ड प्रोजेक्ट में नजर आएंगे, लेकिन जल्द ही पवन और KHESARI भी एक फिल्म में नजर आ सकते हैं। ऐसी उड़ती उड़ती खबरें हैं कि कुछ डायरेक्टर अब इन दोनों की दोस्ती का फ़ायदा उठाना चाहते हैं। इन दोनों की फ़ैन फॉलोइंग भोजपुरी जगत में सबसे ज़्यादा है, इसे कैश करना चाहते हैं। इन दोनों को साथ मिलाकर एक अच्छी फिल्म बनाना चाहते हैं और हो सकता है कि जल्द ही इस खुशी की खबर को दर्शकों के बीच दी जाए। और अगर ये ऐसा होता है तो भोजपुरी इंडस्ट्री के लिए इससे बड़ी खबर कोई नहीं होगी। भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार गॉसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए।